वेलकम टू संध्याप्लेक्स डिजल अन्लोडिंग होज इन्सान हो या वाटर हो या एर हो सब पर काबू पाने वाले इन्सान नहीं तो है 1821 के दौर में रबर होज का विश्कार किया गया देखा गया की आईल को एक से दुशरे जगा ट्रांसफर करने के लिए जरिया क्या है और इसको वेस्टे से बाचाया कैसे जाए इसके बाद 1821 में रबर होज का अविश्कार हुआ और इसके बाद इनर्जी के बिना जीवन नहीं जिस तरह से इन्सान को फूड्स की जरूरता है इनर्जी के लिए इसे तरह से ट्रांसफर्ट को इनर्जी की जरूरत है डीजल और पेट्रोल डीजल और पेट्रोलियम पोड़क को चाहे बेंजाउन हो या इथलीन हो या पेट्रोल हो डीजल हो फर्नेस आइल हो तो इसको अनलोडिंग करने के लिए एक ऐसे रबर होज की जरूरत थी जो 1838 में अविस्कार किया गया रोड एन रेल ट्रेंकर आइल होज जो आज इसली डीजल हो या पेट्रोल हो या कोई भी लिक्विड फॉर्म को एक दुसरे वेहिकल्स में वैगन में या रोड ट्रेंकर से रेल ट्रेंकर में या रेल ट्रेंकर से रोड ट्रेंकर में इसली डिश्चार्ज किया जा सकता है इसका जो पॉलिमर होता है इन बिया रबर लाइनिंग में होता है कभर में न्यूप्रिंट अबर ओजन रेजिस्टेंस होता है और इसमें टायर कॉर्ट या पॉली कॉर्टन फैब्रिक का रेन्फोर्स्मेट यूज किया जाता है इसको क्लेप्स होने से बचाने के लिए भैक्यूम रेजिस्टेंस मेंटेन करने के लिए गल्बनाइजिंग किया हुआ हाई टेंसन हेलिक्स वायर का इस्तेमाल किया जाता है ताकि डिस्चार्च और डिलेवरी के टाइम में होज क्लेप्स न हो जाए इसको इसली फिटिंग करने के लिए अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके इस चैनल को ग्रो करने में सपोर्ट करों झाल क्लिए झाल झाल